Welcome to English Baba channel class seven social science civics से चैप्टर नंबर थ्री है how the state government works. आज हम करेंगे इसके एनसीईआरटी सॉल्यूशन और question answer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन देखो, use the terms constituency and represent to explain who is an MLA. तो ये कह रहा है आपको एमएलए की डेफिनेशन देनी है कि एमएलए कौन होता है, लेकिन उस डेफिनेशन में दो वर्ड ये मांग रहा है, एक तो उसमें कॉन्स्टिट्यूएंसी वर्ड आना चाहिए और उसमें रिप्रेजेंट वर्ड आना चाहिए। इसके अलावा ये ये पूछ रहा है how is the person elected, वो जो एमएलए है उसको कैसे इलेक्ट किया जाता है, कैसे। तो चिल्ड्रन हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो इलेक्शंस होते हैं और जो भी जो जिस भी रिप्रेजेंटेटिव को सबसे ज्यादा या मेजोरिटी में वोट मिलते हैं वो ही उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से क्या चुन लिया जाता है, एमएलए। तो सबसे पहले इसका आंसर देखो, the voters of a constituency elect a person. ये देख रहे हो वोट करने वाले लोग यहाँ पे हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये वोटर्स होंगे, ये वोट करेंगे, ठीक है, किसी एक पर्सन को, to represent the legislature of the state government, ठीक है, किस पर्सन को, ताकि वो पर्सन आगे चल के क्या करे, रिप्रेजेंट करेगा legislature of the state government को। तो चिल्ड्रन सबसे पहले यहाँ ये देखो, ये दो वर्ड मांग रहा था कि कॉन्स्टिट्यूएंसी आए और रिप्रेजेंट आए। तो देखो हमारे आंसर में कॉन्स्टिट्यूएंसी भी आ गया और हमारे आंसर में रिप्रेजेंट भी आ गया। This person is known as MLA, इसी पर्सन को एमएलए कहा जाता है। अब ये पूछ रहा है कि how is the person elected, elected कैसे होता है, they are elected by the people of their constituency. अभी ये हमने देखा ना, जो लोग होंगे उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के वो वोट करेंगे और इस बेस पे एमएलए का चुनाव होगा। Next, how did some MLAs become ministers, explain. कुछ एमएलए बड़े मिनिस्टर्स कैसे बन जाते हैं वो चीज एक्सप्लेन करो। Some MLAs become ministers when their party wins more than half the number of constituencies in the state. तो देखो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ये है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ये है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, ठीक है। मान के चलो one two three four five six, छह कंस्टिट्यूएंसी है। अब मान के चलो किसी पर्सन को वो जो यहाँ पे भी यहाँ का एमएलए है, ठीक है, उसको समर्थन मिल जाए वन टू थ्री फोर, यानी कि आधी से ज्यादा सीट अगर उसको मिल जाती है तो वो आगे चल के क्या बन जाएगा, मिनिस्टर बन जाएगा, ठीक है। तो सम एमएलएस बिकम मिनिस्टर। देखो आपने क्लास में, क्लास में मॉनिटर का इलेक्शन होता है, तो जिस बच्चे को ज्यादा वोट मिल जाएंगे वो मॉनिटर बन जाएगा। Some MLAs become ministers when their party, जब उनकी पार्टी जीत जाती है more than half the number of constituencies, आधी से ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में अगर उनकी पार्टी जीत जाए तो फिर वो और बड़े मिनिस्टर बन जाते हैं। Next question, Why should decision take by the chief minister and other ministers be debated in the legislative assembly? ये कह रहा है ये जो लेजिस्लेटिव असेंबली है इसमें जो भी डिसीजन लिया जाता है चीफ मिनिस्टर के द्वारा और दूसरे मिनिस्टर्स के द्वारा, उस पर डिबेट क्यों होती है? तो चिल्ड्रन आपसे बस मैं एक ही बात कहूँगा, अब आप ये बताओ अगर कोई एक बड़ा डिसीजन लिया जा रहा है, अगर उस डिसीजन को एक आदमी लेगा तो वो डिसीजन ज्यादा सही होगा, या पचास लोग, सौ लोग, दो सौ, पांच सौ लोग जो सबसे समझदार लोग होंगे मिलेंगे, बैठेंगे, एक दूसरे से बात करेंगे, तब जाके डिसीजन लेंगे, तब सही होगा। तो आप कहोगे सर जब ज्यादा लोग समझदार लोग मिलेंगे, कोई उसके प्रोज बताएगा, कॉन्स बताएगा, तब, तो इसीलिए वो डिबेट होती है। तो आंसर कैसे लिखेंगे? सबसे पहले ये देखो, ये जो मैंने ब्लू ब्लू में लिखा है ये पूरा क्वेश्चन से लिया है। Decision taken by the chief minister and the ministers, decision taken by the chief ministers and other ministers should be debated in the legislative assembly because, because तक आप पूरा का पूरा क्वेश्चन से उतार दो। क्यों होने चाहिए? Because these decisions have to be approved by the members of the legislative assembly. क्योंकि अगर कोई भी डिसीजन होगा बड़ा तो वो सारे मेंबर्स उसको क्या करेंगे, या, अ, ज्यादा से फिफ्टी परसेंट से ज्यादा लोग उसको अप्रूव करेंगे, तब जाके वो डिसीजन होगा, अदरवाइज वो डिसीजन नहीं होगा। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके लिए इस तरह से मैं मेहनत करता हूँ कि हर तरह के जो हार्ड से हार्ड क्वेश्चन है उसको सिंपल बनाने की कोशिश करता हूँ इमेजेस से। तो यार एक लाइक तो बनता है, मैं तीन तक काउंट करूँगा मेरे भाई, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. Next question, what was the problem in Patalpuram? अब ये जो पातलपुरम नाम का एक गाँव है, इसमें क्या दिक्कत थी भाई? इसमें दिक्कत थी पानी की। जो ड्रिंकिंग वाटर था वो साफ नहीं था, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मर गए थे। What discussion action was taken by the following? अब ये कह रहा है कि पब्लिक मीटिंग में क्या डिस्कशन हुआ, लेजिस्लेटिव असेंबली में क्या डिस्कशन हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, और चीफ मिनिस्टर साहब आए तो उन्होंने क्या कहा। तो आंसर देखो भाई, जब इतने सारे, तो सबसे पहला तो आंसर है the problem in Patalpuram was shortage of drinking water. तो इसका आंसर बस एक ही वर्ड में है, ड्रिंकिंग वाटर की प्रॉब्लम थी। तो जब भाई जाहिर सी बात है जब कोई समस्या होगी तो मीटिंग होगी। तो जो पब्लिक मीटिंग हुई, condemn the government carried out protest, तो सरकार के खिलाफ नारे लगने लगे, ये सरकार खराब है, ये सरकार खराब है, इसको वोट नहीं देंगे, इसको वोट नहीं देंगे, है ना। तो पब्लिक मीटिंग में लेजिस्लेटिव असेंबली, अभी हमने देखा था कि लेजिस्लेटिव असेंबली ये है जहाँ पे बड़े-बड़े मिनिस्टर्स, एमएलएज वगैरह बैठेंगे और डिस्कस करेंगे। इन्होंने क्या डिस्कस किया? डिस्कस द इशू। इन्होंने भाई ये इशू, इशू डिस्कस किया कि भाई ऐसी क्या बात है कि वहाँ का पानी इतना खराब हो गया कि लोगों की मौत हो गई।
फिर आपने देखा होगा मीडिया आ जाता है, मीडिया सवाल पूछता है मिनिस्टर से, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ, health minister presented the plan of action. तो हेल्थ मिनिस्टर ने मीडिया के सामने क्या कहा, जो आज तक वाले न्यूज, जी न्यूज वाले ये सब आ जाते हैं कि भाई हम ये ये प्लान कर किया है और अब ये ये प्लान हम फॉलो करेंगे ताकि वहां के लोगों को साफ पानी मिले और आगे से कोई बीमार या कोई मौत ना हो। फिर चीफ मिनिस्टर का दौरा हुआ, आपने देखा होगा कभी बाढ़ आ जाती है, कोई बुरी कोई चीज ऐसी हो जाती है, आपदा आ जाती है, नेचुरल डिजास्टर आ जाता है, तो वहां बड़े-बड़े नेता विजिट करते हैं। He promise to get the issue solve as soon as, तो चीफ मिनिस्टर साहब उस गांव में गए और वहां के लोगों से ये वादा किया कि मैं इस दिक्कत को जल्दी से जल्दी खत्म करवा दूंगा। Next question, what is the difference between the work that MLA do in the assembly and the work done by government? Government का क्या काम है और एमएलए का क्या काम है, डिफरेंस पूछ रहा है। भाई एमएलए का काम है जो भी डिसीजन लिया जा रहा है उस पर डिबेट करना कि ये सही है या गलत है, ठीक है, या डिसीजन को लेना। और सरकार का काम है जब कोई डिसीजन फाइनल करेगी ये लेजिस्लेटिव असेंबली, तो सरकार का काम है उस डिसीजन पे अमल करना, यानी कि उसको करवाना, इंप्लीमेंट करना। तो आंसर कैसे लिखोगे? MLAs make and debate decisions in the assembly. अभी हमने देखा वो डिसीजंस को बनाएंगे और उन डिसीजंस पे डिबेट होगी, कोई बताएगा कि इस डिसीजन को लेने से ये ये फायदे होंगे, कोई बताएगा ये ये नुकसान होंगे, फिर वोटिंग होगी, मतलब वहीं पे, ठीक है। और द गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का काम क्या है? Government department implement the decision, जो भी डिसीजन हुआ उस पर इंप्लीमेंट करेगी, उसको अमल कर देगी कि हाँ भाई अब ये फॉलो ये चीज होगी। गाइज इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Who is the head of the legislative assembly? Legislative assembly का सबसे बड़ा हेड कौन होता है? वोटर होंगे, एमएलए होगा, या भाई जाहिर सी बात है, या देख लेना आप, या चीफ मिनिस्टर होगा या ना, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट लेवल पे काम करती है, तो देख लो आपके हिसाब से कौन होगा। आप चाहो तो अपने आंसर में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। सो आई होप मेरा छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.